Lakhimpur Kheri के तिकुनिया में जो घटना हुई रविवार को, उसने पूरे देश में कई सारे सवाल खड़ा किया है उसने। लेकिन किसानों के अल, किसानों और बीजेपी के समर्थकों के अलावा एक पत्रकार थे Raman Kashyap, जिनकी जान भी इस पूरी घटना में चली गई। अभी हमारे साथ परिवार के लोग हैं, पिताजी हैं राम दुलारे कश्यप जी। अ, रमन जी की मौत हुई, जो शुरुआती तौर पर आपने देखा, क्या लगा, क्या घटना हुई?
घटना सर मुझे सुनने में आया कि मतलब जो ये दोनों काफिले इधर उधर से निकल आ जा रहे थे, उसमें ये मेरा बेटा तो कवरेज करने के लिए गया था। उसी में मतलब कुछ लोगों को मतलब गाड़ी से टक्कर लगी, उसकी चोट में दो चार लोग गाड़ी से मतलब जो है मतलब गिरे, उनमें कुछ के चोटें आई, कुछ तुरंत मतलब एक्सपायर हो गए और कुछ मतलब जो है मतलब सी एस सी ले जाए गए मतलब। तो इसमें पाँच छः लोगों की मतलब मृत्यु हुई, उसमें मेरा बेटा भी शामिल था। और ये तो कवरेज करने गया था, अब जाना तो उसको था ही, बहुत पत्रकार सारे गए थे, ये भी मतलब उसके गाड़ी की चपेट में आ गया। अब ये गाड़ी किसकी गाड़ी है, कौन सी गाड़ी है, ये मुझे तो मालूम नहीं। ये तो मतलब जो है शासन वासन पता लगा किसकी गाड़ी है, कौन चला रहा था, तो उन लोगों के खिलाफ तो कार्रवाई होनी चाहिए। और दूसरी चीज़ है कि मतलब ये करीब पौने चार बजे की घटना है और जब जब ये बेटा मेरा मतलब एक्सीडेंट मतलब जब गाड़ी से लड़ाई गई है, फिर मतलब साढ़े छः बजे इसको मतलब जो है उस पर सौ वाली जो गाड़ी है उस पर मतलब यहाँ से उसने लदवा दिया तिकोनिया कोतवाल ने, और वहाँ भी इंतजाम था उसका इलाज करने का, तिकोनिया में भी वहाँ नहीं दिन ले गए और निघासन में भी था, यहाँ भी नहीं दिखाया और लखीमपुर भी नहीं उन्होंने दिखाया, सीधे मतलब जो है उसमें डाल दिया, मोर्चरी में डाल दिया। उसमें वहाँ तीन लोगों की मतलब जो है पोस्टमार्टम हो गए थे रात करीब एक दो बजे तक। तीन बजे मेरे पास फ़ोन आया कि मतलब एक बॉडी मतलब यहाँ पड़ी जिसकी शिनाख्त नहीं हो रही है। तो हम लोग यहाँ से गए तो चार बजे हम जब पहुँचे तो देखा मतलब मेरे बेटा <laughs> तो ये है कि मतलब मेरे बेटे की मृत्यु मतलब जो है अगर हो सकता था कि ये बेटा मेरा कहीं पहुँचा दिया था शायद बच जाता टाइम से।
ये समय बड़ा मुश्किल है अब हमारे लिए भी, हम भी पत्रकार हैं इसलिए भी। लेकिन एक बात बताइए कि जिस तरीके से पूरी घटना हुई और सारी चीज़ें हुई, उसमें लगता है कि कहीं ना कहीं आपने प्रशासन पर भी सवाल खड़ा किया है। किस तरीके से, क्या, क्या उस दिन जिस तरीके से गाड़ी से टक्कर हुई उसी से ये पूरी घटना हो शुरू हुई क्या?
जी वो तो है ही है। हाँ हाँ मतलब उसी से घटना शुरू हुई पूरी। प्रशासन ये मतलब अगर वहाँ पुलिस फोर्स बल ज़्यादा बढ़िया अच्छे तरीके से तैनात होता तो हो सकता था ये नहीं होता, मतलब ये जो घटना हुई हो सकते रोक सकते थे इसको।
तो जो शरीर पर निशान थे और जो घाव था, जो जख्म था, वो क्या बता रहा था?
वो तो बता रहा है रोड पे उनकी मतलब रगड़न हुई है, सब घसीटे सब, मतलब ये है कि उस पर कोई लाठी डंडे के निशान तो है नहीं, और एक चोट सर में पीछे आई, जब टक्कर लगी है तो रोड पे ही गिरे होंगे, तो वो पीछे मतलब ये हेड में जो है इसमें चोट ज़्यादा आई है, और बाकी सब रगड़न हुई थी, पैंट वैंट सब कट गई थी, छिल गई थी, हाथ सब ये रगड़ गए थे सब, तो मतलब रोड पे रगड़े हैं।
देखिए, जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट हमें बताई जा रही है उसके हिसाब से ये है कि उनकी लाठी डंडों से पिटाई हुई है, तो ये क्या आपको पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिली है?
नहीं, पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी नहीं मिली मुझे अभी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं मिली, कल सुबह अभी आई नहीं है। हाँ।
अगर ऐसा कोई ब, ब, होता है, अगर ऐसी बात होती है कि उनकी पिटाई हुई है, तो क्या आप उसको सम
नहीं, हमारे पास उसके फोटो, मेरे बेटे के फोटो उस पर खींचे गए हैं, जो चोट लगी है, जो घसीटने की है, रगड़न की बनी है रोड की, तो वो तो पता ही लग जाएगा ये रोड की घसीटन हुई है या इस पर लाठी डंडे से चोट लगी है।
तो यहाँ पर जो जो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर जो पत्रकार थे उस समय मौजूद थे, वो भी मौजूद थे, वो समय का हाल दिखा बताइए कि क्या हुआ था। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम विनीत कुमार गुप्ता है सर।
आप वहीं मौजूद थे?
जी सर, मैं प्रत्यक्षदर्शी हूँ। जब उधर से बीजेपी का कार काफिला आ रहा था तो स्पीड रही होगी 120 के आसपास। वो जो कवरेज कर रहा था हमारा मित्र, हमारा भाई, कहीं ना कहीं किसानों को किसान जो थे या जो भी हमारा रिपोर्टर था उसको रौंदते हुए निकले हैं। दर्दनाक ये, इसको हम हादसा नहीं, इसको हत्या कहेंगे, हत्या। बीजेपी के द्वारा हमारे पत्रकार की हत्या की गई है।
तो क्या आप वहाँ पर मौजूद थे? आप थोड़ा और बताइए, आप कह रहे हैं क्या कि आप प्रत्यक्षदर्शी हैं, सब कुछ देखा, क्या था, किस तरीके से चल रहा था किसानों का काफिला और कहाँ से गाड़ियाँ आ गई अचानक?
किसान जो अपना कार्यक्रम कर रहे थे वो कर रहे थे, काले झंडे वगैरह दिखा रहे थे। बीजेपी की तीन गाड़ियां तिकुनिया से आ रही थी, तिकुनिया से आ रही थी, स्पीड काफ़ी स्पीड में थी। आगे एक थार गाड़ी थी, बीच में एक फॉर्चूनर थी, उसके बाद में एक दूसरी गाड़ी रही थी। तीस तीन गाड़ियों थी। तीन गाड़ियों के आगे कुछ किसान अपना प्रदर्शन कर रहे थे। बीच में हमारा एक पत्रकार भाई था। पत्रकार सीधे सबसे पहले इसको ठोकर लगी है। ये जब गिरा है, मेरा मेरा जो मानना है, ये गिरा है तो इसके पीछे चोट लगी है और उसके बाद इसको रौंदते हुए निकल गई है गाड़ी, और थार ने ही इसको टक्कर मारी है।
कितने मीटर की दूरी पर आप थे उस समय, जिस समय ये पूरा हादसा हुआ? क्या क्या था और बाकी पत्रकार भी थे, क्योंकि किस तरीके से कवरेज चल रही थी, क्या हुआ?
जब इसके साथ ये घटना घटी है तो सभी लोग अपनी जान बचा के भागे हैं। प्रशासन प्रशासन सिर्फ बीजेपी कार्यकर्ताओं को बचाने में लगा था, ना कि किसी पत्रकार को, ना कि किसी अन्य व्यक्ति को। वो सिर्फ बीजेपी कार्यकर्ताओं को बचा रहा था।
अच्छा पिताजी, अब अब जो पूरी चीजें सामने आ रही हैं, एक न्याय की सबको उम्मीद होती है कि बेटा चला गया, जान नहीं आ सकती, लेकिन न्याय तो जरूर मिले।
ये तो ही है।
क्या अब आगे कैसे इस लड़ाई को आगे बढ़ाएंगे?
आगे बढ़ाना हमको क्या है, हमने तो मतलब जो है हम लोग वहाँ बेटे को लेकर चौराहे पे आए, लखीमपुर से निघासन चौराहे पे आए, वहाँ मतलब सारे जितने हमारे मिलने वाले थे सारे लोग इकट्ठा हुए पूरे मार्केट के, और एसडीएम साहब वहाँ आए, उन्होंने मतलब आश्वासन दिया, उस उनके आश्वासन पे ही मतलब हमने जो है अंतिम संस्कार कराया है। वैसे तो मांग हमारी उनसे उनके थी कि मतलब जो है आप मेरी बहू को एक सरकारी सर्विस चाहिए और बच-, दो बेटे, एक पोती है, एक पोता मेरा है, तो उनकी परवरिश के लिए मतलब जो है उसका मुआवजा मतलब पचास लाख रुपए कम से कम। और दूसरी चीज़ की मतलब है किसानों के उससे ना जोड़ा जाए मेरे बेटे को, मतलब क्योंकि वो पत्रकार था तो उसको पत्रकारिता के हिसाब से जोड़ा जाए।
तो एक पिता का दर्द है, एक पिता का दर्द किसी बेटे को खोने के बाद क्या हो सकता है हम हर कोई समझ सकता है। कैमरे पर भी दर्द छलक रहा है, लेकिन सियासत अपनी जगह है, अपनी जगह तमाम चीज़ें हैं, लेकिन पत्रकार की एक मौत हुई है, वो अपने काम पर था, उसके साथ जो हादसा हुआ उसको बयां किया गया है और निश्चित तौर पर न्याय की उम्मीद कि जिस तरीके से तमाम लोगों को बाकी जांचें चल रही हैं उसमें इनको भी न्याय मिले, मुआवजा मिले, बच्चे हैं उनके लिए भी आगे भविष्य सुरक्षित हो उसका भी इंतजाम करें। कैमरामैन रितेश मिश्रा के साथ कुमार कुणाल, निघासन, Lakhimpur Kheri, Aaj Tak.